Hello everyone, welcome to recipes by Farida. आ गया ना आपके भी मुंह में पानी? जी हाँ, आज हम देखते ही मुंह में पानी आ जाए ऐसी गर्मा गर्म ragda chaat बनाने वाले हैं। तो आइए उसकी प्रोसेस देख लेते हैं। ये chaat वाइट मटर, जिसे वटाना भी बोलते हैं, उसमें से बनती है। तो यहाँ पे हमने वाइट मटर को ओवरनाइट के लिए सोक कर लिया है। अब इसे अच्छे से दो से तीन बार वॉश कर लेना है ताकि कोई भी स्मेल इसमें से ना आए। प्रेशर कुकर में ऐड कर लेते हैं। साथ में आलू के भी टुकड़े कर लिए, वो भी ऐड कर लेंगे। स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करके मिक्स कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे हमें इसे चार से पाँच विसल तक कुक कर लेना है। आप मेरी चैनल पे नए हो और आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी नई वीडियो आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो। ये देखिए, ये हमारे मटर एकदम अच्छे से कुक हो गए हैं। अब इसका तड़का कर लेते हैं। तड़का करने के लिए एक कढ़ाई में दो टेबलस्पून ऑयल में जीरा और बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर लेंगे और इसे सोते कर लेंगे। यहाँ पे हमें प्याज को ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक ही कुक करने करना है। लहसुन ऐड कर लेंगे और इसे भी सोते कर लेंगे। ये एक ऐसी chaat है जि, जिसे आप बहुत सारे अलग अलग तरीके से सर्व कर सकते हो। बारीक कटे हुए टमाटर ऐड कर लेंगे और टमाटर जब तक बिल्कुल सॉफ्ट और ना हो जाए तब तक हमें इसे कुक कर लेना है। हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। मसाला कर लेते हैं। धनिया जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार ऐड करके मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए सोते कर लेंगे। पानी ऐड कर लेंगे ताकि हमारे मसाले जले नहीं। पानी हमें बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है। अब जो हमने मटर और आलू को बॉईल करके रखा था वो इसमें ऐड कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर के लिए इसे कुक कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी हमें बहुत ज़्यादा पतली नहीं करनी है, मीडियम थिक ही रखना है। थोड़ा सा पानी ऐड करके मिक्स कर लेंगे और कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर लेंगे, क्योंकि हम अगर पहले से बहुत ज़्यादा पानी ऐड कर लेंगे तो वो बहुत ज़्यादा लिक्विड ही हो जाएगा। बारीक कटा हुआ हरी मिर्च और गरम मसाला पाउडर ऐड कर लेंगे। बारीक कटा हुआ धनिया ऐड करके मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए, ये हमारा गर्मा गर्म रगड़ा बन के रेडी हो गया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हो। इसी तरह की कंसिस्टेंसी हमें रखनी है, बहुत ज़्यादा पतला हमें इसे नहीं करना है। अब इसे सर्व कर लेते हैं।
इसे आप एक यूनिवर्सल chaat भी बोल सकते हो। आप जितने चाहिए उतनी रेसिपी में ये chaat को कंबाइन कर सकते हो। पूरी के साथ आप इसको ragda puri की तरह खा सकते हो। पेटिस के साथ कंबाइन करके रगड़ा पेटिस बना सकते हो। यहाँ पे हम ragda chaat बना रहे हैं, तो chaat के सारे इंग्रेडिएंट्स हम यहाँ पे ऐड करेंगे। बारीक कटा हुआ प्याज, इमली की खट्टी मीठी चटनी, लहसुन की चटनी और सेव ऐड कर लेंगे। यहाँ पे मैंने ग्रीन चटनी ऐड नहीं की है, आप चाहे तो ग्रीन चटनी भी ऐड कर सकते हो। और ये देखिए, देखते ही मुंह में पानी आ जाए ऐसी टेम्पटिंग गर्मा गर्म ragda chaat बन के रेडी हो गई है। I hope आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। Bye bye.